हेलो फ्रेंड्स, मैं Dr. V.K. Welcome करता हूं आप लोगों का हमारे Homeopathy Materia Medica series में। फ्रेंड्स, आज हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रेमेडी पढ़ने वाले हैं जिसका नाम है Ammonium mur, जैसे कि आप स्क्रीन पर भी देख रहे होंगे। तो स्टार्टिंग में हम इसके की यूजेस को पढ़ेंगे फ्रेंड्स, उसके बाद हम इसकी रेमेडी प्रोफाइल पर चलेंगे और इसके मेंटल सिम्टम्स को समझेंगे, फिजिकल सिम्टम्स को समझेंगे और मोडालिटीज को समझेंगे फ्रेंड्स, और अंत में एक ओवरव्यू करेंगे कि किस प्रकार का ये पेशेंट रहना चाहिए और क्या ये पेशेंट अपनी बात आपके सामने रखेगा ड्यूरिंग केस टेकिंग। तो चलिए फटाफट वीडियो को स्टार्ट करते हैं और की यूजेस में पॉइंट बाय पॉइंट पढ़ेंगे ताकि आप लोगों को आसानी रहे। फ्रेंड्स, आज ये रेमेडी इतनी आसानी से आपको पढ़ाऊंगा ताकि आप लोगों को दोबारा materia medica खोलने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। की यूज में फ्रेंड्स सबसे पहला जो पॉइंट है वो है एनलार्ज ग्लैंड्स। तो इस पेशेंट में आपको लिम्फेटिक ग्लैंड्स में एनलार्जमेंट देखने को मिल जाएगी। इसको हम जब हम रेमेडी प्रोफाइल पढ़ेंगे तब हम डिस्कस करेंगे फ्रेंड्स। सेकंड पॉइंट में बात की गई है इन्फ्लेमेटरी आइज कंडीशन। तो इस केस में आइज में भी इन्फ्लामेशन आ जाता है फ्रेंड्स, उसको भी हम रेमेडी प्रोफाइल में अच्छे से पढ़ेंगे। थर्ड जो इसका सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है फ्रेंड्स वो है लीवर कंप्लेंट्स, क्योंकि लीवर के लिए अगर आप फैटी लीवर भी सर्च करेंगे रेपर्टरी में तो आपको Ammonium mur बहुत इंपॉर्टेंट रेमेडी मिलने वाली है फ्रेंड्स। तो लीवर कंप्लेंट में इसमें सबसे बड़ा सिम्टम क्या रहता है फ्रेंड्स कि लीवर की साइड से पेन होता है। पेन कैसा है कि कोई चुभा रहा है, एक तीर चुभ रहा है मेरी लीवर से कमर की तरफ को, यानी कि कोई कुछ घोप रहा है या कुछ चुभ रहा है, और वो कैसे चुभ रहा है यानी कि उसमें क्या सेंसेशंस होंगी, उसमें आपकी लीवर से पेन निकल के कमर की तरफ जाएगा। तो ये इसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट सिम्टम है। उसके बाद बात की गई है मेंस्ट्रुअल डिसऑर्डर की। तो ये मेंस्ट्रुअल डिसऑर्डर के लिए भी बहुत ही यूजफुल रेमेडी है फ्रेंड्स। फिफ्थ पॉइंट में बात की गई है रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर। रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर के अंदर भी फ्रेंड्स इसके अंदर बहुत सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आप लोगों को मिल जाएंगे, बहुत ही अलग अलग सिम्टम्स है। एक तो सबसे जो बड़ा सिम्टम्स है इसमें, अगर पेशेंट को कंजेशन है नोज में या फिर बहुत ज्यादा कोराइजा हो गया है तो उसमें उसकी जो स्मेल है वो उस लॉस्ट हो जाएगी, यानी कि रिड्यूस सेंस ऑफ स्मेल, उसको स्मेल आनी बिल्कुल बंद हो जाएगी। तो ये Ammonium mur का बहुत ही इंपॉर्टेंट सिम्टम है। उसके साथ साथ रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर के अंदर इन्होंने बात की है such as congested nose, sneezing, reduce sense of smell, sore throat, hoarseness and thick slimy mucus. तो पूरा रेस्पिरेटरी सिस्टम डिसऑर्डर इसमें होता है। उसके साथ साथ छींकें, स्मेल बिल्कुल रिड्यूस हो जाती है, गले में दर्द रहता है, गले में भारीपन है और कभी गाढ़ा और कभी पतला म्यूकस निकलता है फ्रेंड्स हमारे नाक से। उसके बाद बात की गई है सियाटिका एंड जॉइंट पेन। तो ये remedy sciatica and joint pain के लिए भी बहुत ही यूजफुल रेमेडी है। तो फ्रेंड्स ये तो होगा इसके की यूजेस, यानी कि सबसे ज्यादा यूज कहाँ पर आती है। तो फ्रेंड्स बहुत सारी जगह पर इसका यूज होता है, तो बहुत बड़ी रेमेडी है, बट इसके कुछ अलग ही सिम्टम्स हैं। अगर आपने उनको समझ लिया तो आप इस रेमेडी को बहुत ईजिली कैच कर लोगे, यानी कि इस रेमेडी के पेशेंट को आप बहुत ईजिली समझ जाओगे कि ये पेशेंट Ammonium mur का है। तो चलिए फटाफट इसके रेमेडी प्रोफाइल पर चलते हैं और देखते हैं कि क्या इसके मेंटल सिम्टम्स हैं, क्या फिजिकल सिम्टम्स हैं और क्या पेशेंट में मोडेलिटीज आपको मिलने वाली हैं। तो ये आ गए हैं फ्रेंड्स हम इसकी रेमेडी प्रोफाइल पर। तो चलिए लाइन बाय लाइन पढ़ते हैं ताकि आप, आप लोगों को कोई भी कंफ्यूजन ना हो। This remedy is typically given to people who are grieving, sad, depressed and tearful. तो फ्रेंड्स पेशेंट कैसा रहेगा? पेशेंट के अंदर एक बहुत ही गहरी उदासी देखने को मिलेगी, हमेशा दुखी रहेगा, डिप्रेस्ड रहेगा, अपनी बात दूसरों को नहीं बताता, यानी कि बहुत ही रिजर्व्ड पर्सनैलिटी रहेगा, अपने आप में ही रहता है फ्रेंड्स, वो अपनी बात इतनी जल्दी शेयर नहीं करता और अंदर ही अंदर अपनी बातों को छुपा कर रखता है और साथ ही साथ टीयरफुल है। टीयरफुल में कैसे है फ्रेंड्स, उसको यानी कि दिल बहुत जल्दी भर के आएगा, भावुकता बहुत ज़्यादा है, इमोशनल बहुत ज़्यादा है, बट इस पेशेंट में आंसू नहीं आते। तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट सिम्टम है ये इसका कि बहुत जल्दी इमोशनल हो जाता है बट आंसू नहीं आते। फ्रेंड्स इस बात को जरूर याद रखिएगा। अगर आपको Ammonium mur का पेशेंट मिलेगा, और खासकर लेडीज में फ्रेंड्स, वुमेन्स ये वाला पॉइंट जरूर डिस्कस करती हैं कि हमारा दिल बहुत जल्दी भर के आ जाता है बट आंसू नहीं निकलते। तो ये पॉइंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है Ammonium mur के लिए। नेक्स्ट लाइन को पढ़ते हैं, yet are unable to weep. तो यही बात उन्होंने अगली लाइन में बताई है कि बहुत ज़्यादा डिप्रेस्ड है, उदास है, टीयरफुल है, रोना चाहता है बट रो नहीं पाता, वो किसी भी हाल में उसके आंसू नहीं निकलते हैं। Usually reserved and self pitying, they may resent feeling alone in the world. तो रिजर्व्ड प्रकार का उसका नेचर है, यानी कि अपने आप में ही रहने वाला बंदा है, अपनी बात को कभी ज़्यादा शेयर नहीं करता और ऐसा महसूस करता है कि मैं अकेला हूँ इस पूरी दुनिया में। और फ्रेंड्स ये सब ऐसा हो क्यों रहा है, यानी कि ऐसा नेचर क्यों दिख रहा है? या तो उसने अपना बहुत ही इंपॉर्टेंट कुछ खोया है, जैसे कि बहुत इंपॉर्टेंट कोई पेरेंट्स की डेथ के बाद ऐसा हुआ है, या कोई बिजनेस लॉस हो गया, यानी कि जिससे वो बहुत ज़्यादा प्यार करता था वो चीज़ उसने खो दी है, उसके बाद ऐसी कंडीशन पैदा होती है Ammonium mur के केस में। तो उसके बाद आप खुद सोचिए, यानी कि अगर आप के साथ ऐसा कुछ हुआ है तो आप फिर किसी चीज़ पे भी भरोसा नहीं होता है, किसी चीज़ पे विश्वास नहीं होता है, हर चीज़ से मन उड़ जाता है। तो ऐसा ही पेशेंट Ammonium mur में हमें मिलने वाला है, यानी कि वो किसी दुनिया से अब ज़्यादा वास्ता नहीं रखना चाहता है, वो अकेला फील करता है, उदास रहता है, अपने आप में ही रहता है, रिजर्व काइंड ऑफ पर्सनैलिटी वो होता है। चलिए अब थोड़ा सा आगे पढ़ते हैं। Ammonium mur is generally used for this symptom in conjunction with liver complaint, particularly if there are accompanied by pinching shooting pain in the stomach, catarrh and violent cough that is dry and scarpy और लूज एंड प्रोफ्यूज। तो फिजिकल सिम्टम्स बताए गए हैं, मेंटल सिम्टम्स आप समझ ही गए होंगे। फिजिकल सिम्टम्स में बताया गया है कि लीवर कंप्लेंट के लिए बहुत ज़्यादा काम आती है, जैसे कि मैंने आपको की यूज़ में बताया कि सबसे इंपॉर्टेंट रेमेडी है लीवर कंप्लेंट के लिए। उसमें कैसा दर्द है, पिंचिंग, कोई कुछ चुभा रहा है या शूटिंग, जैसे मैंने आपको बताया था कि कुछ चीज चुभ रही है और वो चुभन कहाँ तक हो रही है? कमर तक जा रही है, यानी कि पेट से कमर तक चुभन पेशेंट बताएगा कि ऐसे लगता है कि मेरे यहाँ से कुछ चुभ रहा है और वो कमर की तरफ को निकल रहा है। उसके साथ साथ बलगम है और खांसी है। फ्रेंड्स खांसी कैसी है? खांसी दो प्रकार की रह सकती है, या तो बिल्कुल ड्राई और स्कार्पिंग रहेगी या फिर लूज एंड प्रोफ्यूज रहेगी। तो इन दोनों में से किसी भी प्रकार की खांसी आपको मिल सकती है। उसके साथ साथ नेक्स्ट लाइन में बात की गई है inflammatory eyes condition, menstrual disorder, enlarged glands, joint pain and sciatica that are possible symptom that may appear and for which the remedy is prescribed. तो ये सब सिम्टम्स इसके अंदर पाए जाते हैं जिसके लिए रेमेडी प्रिस्क्राइब की जाती है। तो फ्रेंड्स अब तक हमें क्या समझ आया है उसकी बात कर लेते हैं, फिर आगे पढ़ेंगे। अब तक यही समझ आया है कि बहुत ही रिजर्व्ड काइंड ऑफ पर्सनैलिटी है, अपने आप में ही रहता है, उदास रहता है, अपनी बात को किसी से ज़्यादा शेयर नहीं करता, अकेलापन फील करता है और उसके साथ साथ लीवर पे उसका बहुत बड़ा स्पेयर ऑफ एक्शन यानी कि इस रेमेडी का है, तो लीवर में उसको दिक्कत होगी ही होगी। ऐसा पेशेंट यानी कि अगर जो Ammonium mur का पेशेंट है तो उसको लीवर में कोई ना कोई दिक्कत होगी। और सबसे ज़्यादा जो बड़ी इसमें पॉइंट बता रखा है वो यही है कि एक पिंचिंग या फिर शूटिंग पेन है जो स्टमक से स्टार्ट होकर कमर की तरफ चलता है। इसमें ये बात नहीं बताई गई फ्रेंड्स कि कमर की तरफ जाता है, बट मैं आपको एक हिंदी materia medica अपनी वेबसाइट में दूंगा फ्रेंड्स, जिसका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। वहां से अगर आप पढ़ेंगे हिंदी materia medica को तो उसमें ये बात बिल्कुल क्लियर बता रखी है। और उसके साथ साथ खांसी कैसी रहेगी, या तो बिल्कुल सूखी या फिर बहुत ज़्यादा लूज या फिर प्रोफ्यूज, बहुत ज़्यादा खांसी रहने वाली है। और उसके साथ साथ इन्फ्लेमेटरी आइज कंडीशन यानी कि आइज में इन्फ्लेमेशन मिलेगी, मेंस्ट्रुअल डिसऑर्डर रहेंगे, मेंस्ट्रुअल डिसऑर्डर में या तो मेंस्ट्रुअल इरेगुलर रहेंगे यानी कि कभी ज़्यादा आ जाएंगे, कभी कम आ जाएंगे और कभी डेट से पहले आ जाएंगे, कभी डेट से बाद में आएंगे। तो इस प्रकार से इरेगुलर मेंस्ट्रुअल मिलेंगे। उसके साथ साथ ग्लैंड्स में एनलार्जमेंट होगी, कोई भी लिम्फेटिक ग्लैंड उसका इन्फ्लेम्ड हो जाएगा, वो एनलार्ज हो जाएगा और उसके साथ साथ जोड़ों में दर्द रहेगा, खासकर सियाटिका पेन। तो इन सब में ये रेमेडी दी जाती है। आगे पढ़ते हैं जो फ्रेंड्स इसके रेस्पिरेटरी सिस्टम के बारे में, जो कि इसमें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सिम्टम्स आपको मिलने वाले हैं। Further respiratory system typically associated with ammonium mur include a congested nose, sneezing, reduced sense of smell, a sore throat, hoarseness and thick slimy mucus in the nose and throat. तो रेस्पिरेटरी सिस्टम के अंदर क्या कंडीशन मिलने वाली है फ्रेंड्स आप लोगों को, कि नोज में कंजेशन मिलेगा, उसके साथ साथ छींकें मिलेंगी। और सबसे जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है फ्रेंड्स, Ammonium mur को जो अदर रेमेडीज से अलग करता है वो यही है कि इसमें सेंस चली जाती है स्मेल की, रिड्यूस सेंस ऑफ स्मेल, यानी कि इतनी अच्छी तरीके से वो सूंघ नहीं पाता है चीज़ों को, तो सूंघने की क्षमता उसकी चली जाती है। ये Ammonium mur का सबसे इंपॉर्टेंट सिम्टम है रेस्पिरेटरी कंडीशन के अंदर। और उसके साथ साथ गले में दर्द है, गले में भारीपन है और म्यूकस कैसा रहा है, थिक भी है और स्लीमी भी है, यानी कि नाक से पतला पानी भी आता रहेगा और गाढ़ा पानी भी आता रहेगा। और यही कंडीशन उसके थ्रोट में भी आपको मिलने वाली है। तो ये तो हो गया एक ओवरव्यू Ammonium mur को लेकर। अब सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट पर चलते हैं फ्रेंड्स, जो कि है इसकी मोडेलिटीज, क्योंकि इसकी मोडेलिटीज बहुत ज़्यादा डिफरेंट है और बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो मोडेलिटीज में जानते हैं कि सिम्टम बेटर कब होते हैं।
ओपन एयर से आराम मिलेगा, फॉर रैपिड मूवमेंट आराम मिलेगा, फॉर वॉकिंग बेंट ओवर, तो थोड़ा सा आगे को झुक के चलेगा तो वो पेशेंट ठीक रहता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट सिम्टम है फ्रेंड्स, ध्यान से सुनिएगा। आपने अगर इसकी मोडालिटीज को अच्छे से समझ लिया तो आपको केस टेकिंग में इतनी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, आप एकदम समझ जाएंगे कि Ammonium mur का पेशेंट है, क्योंकि उदासी बहुत सारे पेशेंट्स में दिख सकती है, रिजर्व्ड नेचर बहुत ज़्यादा पेशेंट्स में भी दिख सकता है, बट जो इसकी मोडालिटीज़ हैं वो बहुत सारे रेमेडीज़ को अलग कर देती हैं इस रेमेडी से। तो बेटर कब होंगे symptom? For open air, for rapid movement, for walking bent over. तो थोड़ा सा झुक के चलने में उसको ठीक लगेगा बिल्कुल, यानी कि वो कभी भी सीधा होकर नहीं चल सकता है, और उसके साथ साथ खुली हवा में और चलता फिरता रहेगा तो, यानी कि तेज तेज चलेगा तो उसको आराम रहता है। तो ये तो हो गए सिम्टम बेटर कब होंगे, यानी कि एमेलियरेशन कब होगा। अब एग्रावेशन की तरफ चलते हैं। Symptom worse for walking erect, यानी कि सीधा हो गए तो वो बिल्कुल भी चल नहीं सकता। फॉर क्रॉनिक स्प्रेन, या फिर कोई पुराना खिंचाव आया हो, स्प्रेन आया हो। अब इसमें सिम्टम्स को डिवाइड कर दिया गया है। मॉर्निंग में क्या सिम्टम्स हैं वो अलग हैं, आफ्टरनून में क्या सिम्टम्स हैं वो अलग हैं, इवनिंग में क्या कंडीशन है वो अलग है। तो मॉर्निंग की कंडीशन को समझते हैं कि मॉर्निंग में एग्रावेशन कब हो रहा है। तो in the morning in the case of head and chest symptom, तो हेड एंड चेस्ट के जो सिम्टम है वो मॉर्निंग में एग्रावेट होंगे। अब देखते हैं कि आफ्टरनून में क्या क्या एग्रावेशन होगा। In the afternoon in the case of abdominal pain, तो पेट का जो दर्द है वो आफ्टरनून में दिखेगा फ्रेंड्स। मॉर्निंग में क्या क्या है? हेड एंड चेस्ट का सिम्टम आपको पाए जाएंगे। आफ्टरनून में क्या है? एब्डोमिनल पेन मिलेगा, और इवनिंग में क्या है? जॉइंट पेन का केस मिलेगा। तो तीन अलग अलग कंडीशंस हैं, उसमें तीनों में अलग अलग एग्रावेशन हो रहे हैं। मॉर्निंग में हेड एंड चेस्ट के सिम्टम्स में एग्रावेशन होगा, आफ्टरनून में पेट के सिम्टम्स में एग्रावेशन होगा, और इवनिंग में जॉइंट पेन में एग्रावेशन होगा। तो फ्रेंड्स इस तरीके से रेमेडी को बहुत अलग तरीके से समझाया गया है, और अगर आपने यहाँ से ये रेमेडी समझ ली तो आपको कभी भी कोई दिक्कत नहीं आएगी फ्रेंड्स। अब लेते हैं कि कैसा नेचर है और क्या मोडेलिटीज हैं। तो नेचर आप लोग समझ ही चुके होंगे फ्रेंड्स कि बहुत ही ज़्यादा उदास रहने वाला पेशेंट है, रिजर्व रहने वाला पेशेंट है, रोना चाहता है, बहुत इमोशनल हो जाता है बट आंसू नहीं आते। उसके साथ साथ लीवर कंप्लेंट पे सबसे बड़ा रोल है इस रेमेडी का, यानी कि स्पेयर ऑफ एक्शन मेन जो है लीवर पे ही है और रेस्पिरेटरी सिस्टम पर है। तो लीवर में क्या स्पेयर ऑफ एक्शन है? लीवर में एक चुभने वाला शूटिंग पेन होगा, और पेन कैसा है कि पेन लीवर से स्टार्ट होगा, यानी कि पूरे स्टमक में किसी साइड से स्टार्ट होगा, कमर की तरफ जा रहा है। ये बहुत इंपॉर्टेंट सिम्टम है फ्रेंड्स। उसके साथ साथ आपको ग्लैंड्स भी बढ़े हुए मिलेंगे, मेंस्ट्रुअल डिसऑर्डर मिलेगा, सियाटिका पेन मिलने वाला है, जॉइंट्स में पेन मिलने वाला है और मेंस्ट्रुअल डिसऑर्डर मिलने वाला है, और उसके साथ साथ इन्फ्लेमेटरी आइज कंडीशन मिलने वाली है। तो ये सब तो सिम्टम्स हैं जो इतने मुख्य नहीं है, यानी कि अगर हम Ammonium mur को पेशेंट को देखेंगे तो मेन स्पेयर ऑफ एक्शन क्या समझ आ रहा है, एक तो लीवर समझ आ रहा है और रेस्पिरेटरी सिस्टम। रेस्पिरेटरी सिस्टम के अंदर क्या, नाक में या फिर गले में कंजेशन मिलेगी, उसके साथ साथ खांसी कैसे रहने वाली है, खांसी या तो बिल्कुल लूज मिलेगी और बहुत ज़्यादा मिलेगी, या फिर ड्राई मिलेगी और स्कैर्पिंग कफ मिलने वाली है आप लोगों को। और रेस्पिरेटरी सिस्टम में क्या सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि उसको सेंस ऑफ स्मेल खो जाती है, यानी कि उसको सूंघने की जो क्षमता है उसकी वो कहीं ना कहीं कम हो जाती है जब उसको कोराइजा होता है, यानी कि जब भी उसको जुकाम होगा तब उसकी सेंस है स्मेल करने की वो कहीं ना कहीं कम हो जाती है। तो ये इसके मेन मेन पॉइंट्स है फ्रेंड्स। और उसके बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो है इसका मोडेलिटीज़ में। मोडेलिटीज़ में एमेलिरेशन में जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है फ्रेंड्स की थोड़ा सा झुक के चलेगा तो बेटर है, यानी कि आपने बहुत सारे पेशेंट देखे होंगे जो थोड़ा सा झुक के चलते हैं, यानी क्लिनिक में भी आएंगे तो थोड़ा सा झुकी हुई कमर उनकी रहेगी। तो वो कैसे पेशेंट, वो Ammonium mur के पेशेंट है फ्रेंड्स। और एग्रावेशन कब हो रहा है, सीधा होकर तो बिल्कुल चल ही नहीं सकता, ये बात तो क्लियर हो गई है फ्रेंड्स। और मॉर्निंग में क्या एग्रावेशन है, मॉर्निंग में हेड एंड चेस्ट के सिम्टम उसके एग्रावेट हो जाएंगे, आफ्टरनून में एब्डोमिनल पेन एग्रावेट हो जाएगा और इवनिंग में जॉइंट पेन एग्रावेट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये है Ammonium mur. आशा करता हूँ आप लोगों को ये रेमेडी आज समझ आई होगी। अगर आपको अब भी कोई भी डाउट है इस रेमेडी को लेकर फ्रेंड्स, छोटे से छोटा डाउट, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, आपकी क्वेरी को जरूर कंप्लीट करने की कोशिश की जाएगी। और फ्रेंड्स आपको हमारी ये सीरीज़ कैसी लग रही है उसके बारे में ज़रूर हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, क्योंकि हमारा जो मेन उद्देश्य है इस सीरीज़ को चलाने का वो यही है फ्रेंड्स कि हम materia medica की लैंग्वेज को पेशेंट की लैंग्वेज से कैसे मिलाया जा सकता है, यानी कि पेशेंट अपनी बात को आपकी क्लिनिकल प्रैक्टिस में कैसे रखता है, उसी चीज़ पर हमारा मेन फोकस है। इसलिए मैं हिंदी के वर्ड ज़्यादा यूज़ कर रहा हूँ friends as compare to English words, क्योंकि पेशेंट ज़्यादातर हमें ऐसे ऐसे वर्ड्स यूज़ करता है जो materia medica में ढूंढने से भी नहीं मिलेंगे फ्रेंड्स। तो मेरा कोशिश यही है कि हम पेशेंट की लैंग्वेज को अगर हम समझ जाएं और materia medica की लैंग्वेज से उसे मिला दें तो हम एक परफेक्ट रेमेडी की तरफ जा सकते हैं फ्रेंड्स। तो यही हमारा उद्देश्य है। वीडियो कैसी लगी जरूर बताइएगा। कल आपसे फिर मिलेंगे एक नई रेमेडी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।